आज है 18 मई 2023, दिन गुरुवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं Uttar Pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। Uttar Pradesh में स्थापित होगा pharmaceutical research and innovation institute. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को एक उच्च स्तरीय बैठक में प्रदेश में फार्मास्यूटिकल सेक्टर के विकास की संभावनाओं पर चर्चा की। विशेष बैठक में मुख्यमंत्री ने फार्मा सेक्टर में शोध अनुसंधान को प्रोत्साहित करने पर बल देते हुए प्रदेश में एक नवीन संस्थान की स्थापना के आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि फार्मा मैन्युफैक्चरिंग इकाइयों की संख्या में Uttar Pradesh देश का छठवां सबसे बड़ा राज्य है। अब हमारा लक्ष्य देश में अग्रणी राज्य बनने का है। पीजी प्रवेश परीक्षा 2 जून से छह राज्यों के 11 शहरों में कराई जाएगी परीक्षा। इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं संघटक महाविद्यालयों में सत्र 2023-24 के लिए परास्नातक प्रवेश परीक्षा 2 से 5 जून तक आयोजित की जाएगी। प्रवेश प्रकोष्ठ की ओर से मंगलवार को परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया गया। 2 जून को सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे की पाली में एलएलएम और एलएलबी और अपराह्न 2 से 4 बजे की दूसरी पाली में एमकॉम की प्रवेश परीक्षा होगी। परीक्षा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में होगी। वहीं 3 जून को सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे की पाली में ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में पीजीटी 1 का आयोजन किया जाएगा। Kashi Vishwanath Dham में अब night stay की सुविधा, corridor में guest house शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के dream project Kashi Vishwanath corridor में अब रात में रुकने की भी सुविधा हो गई है। मुमुक्षु सेंटर और फूड कोर्ट के बाद अब यहां guest house भी शुरू हो गया। अभी तक शयन आरती के बाद पूरे corridor को रात 11 बजे के बाद खाली करा दिया जाता है। उसके बाद मंगला आरती का टिकट लेने वालों को ही रात 2:30 बजे के बाद प्रवेश मिलता है। आम लोगों को मंगला आरती के बाद भोर में 4 बजे के बाद ही corridor परिसर में प्रवेश मिलता है। लेकिन guest house corridor के अंदर और गंगा किनारे होने के कारण नाइट का अद्भुत आनंद लिया जा सकेगा। यूपी के बिजली उपभोक्ताओं को मिल सकती है राहत, कम होंगी दरें। यूपी उपभोक्ता परिषद के अध्यक्ष अवधेश कुमार वर्मा ने दावा किया कि इस बार बिजली दरें कम होने का रास्ता साफ हो गया। उपभोक्ताओं की तरफ से उठे सवालों पर बिजली कंपनीज ने नियामक आयोग में गोलमोल जवाब दाखिल किया। आयोग बिजली कंपनीज व उपभोक्ताओं की तरफ से रखे गए तर्कों के आधार पर फैसला सुनाएगा। उपभोक्ताओं के निकल रहे 25,133 करोड़ सरप्लस धनराशि के एवज में बिजली दरें कम होने के आसार बढ़ गए हैं। यूपी के शहरों में सभी मकानों और प्रतिष्ठानों की पूरी जानकारी ऑनलाइन मिलेगी। योगी सरकार हाउस टैक्स की चोरी रोकने के लिए शहर में बने सभी मकानों और प्रतिष्ठानों का ब्यौरा ऑनलाइन कराने जा रही है। इसमें यह बताया जाएगा कि कौन सा मकान कितने क्षेत्रफल में बना और उससे कितना हाउस टैक्स मिल रहा है। इसके साथ ही ये भी पता चल जाएगा कि कितने मकानों से अभी हाउस टैक्स की वसूली नहीं हो पा रही। इसका मकसद हाउस टैक्स की चोरी को रोकने के साथ ही शत प्रतिशत वसूली करना है। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर यात्रियों को मिलेंगी क्या क्या सुविधाएं, इस कंपनी से हुआ करार।
नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए एमएच कंपनी के साथ यात्री प्रसंस्करण प्रणाली के लिए एमओयू किया गया। ये कंपनी चेक इन, बोर्डिंग, सामान मिलान और डिजी यात्रा, बायोमेट्रिक आदि का काम करेगी। कंपनी पैसेंजर प्रोसेसिंग सिस्टम का डिजाइन, आपूर्ति, संचालन और रखरखाव भी करेगी। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का निर्माण तेजी से चल रहा है। इसके साथ ही एयरपोर्ट पर दी जाने वाली सुविधाओं के लिए भी विशेषज्ञ कंपनी से करार किया जा रहा है। दिल्ली आगरा हाईवे पर बनेगा अंडरपास, अगले महीने शुरू होगा काम। दिल्ली आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग 19 पर बघोला गांव में जल्द अंडरपास का निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। निर्माण को लेकर सभी औपचारिकताएं पूरी कर ली गईं और लेवलिंग का काम शुरू कर दिया गया। अंडरपास न होने से गांव के लोगों को भारी परेशानी हो रही थी, अब उनकी समस्या का जल्द ही हल हो जाएगा। सबसे ज्यादा दिक्कत स्कूली छात्रों को हो रही थी, क्योंकि स्कूल जाने के लिए हाईवे को पार करना पड़ता था, जिससे हादसे का पूरा खतरा बना रहता था। उम्मीद जताई जा रही है कि इस महीने के अंत तक पुल निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा। डीए पर सरकारी कर्मचारियों को मिली गुड न्यूज, इन दो राज्य में चार परसेंट का इजाफा। केंद्र के बाद देश के कई राज्यों ने अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी कर दी है। इस कड़ी में अब तमिलनाडु और uttar pradesh की सरकार ने अपने कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को गुड न्यूज दी। uttar pradesh की सरकार ने राज्य के कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में चार परसेंट की बढ़ोतरी की घोषणा की। ये एक जनवरी से प्रभावी होगा। इस बढ़ोतरी के साथ ही डीए अड़तीस परसेंट से बयालीस परसेंट हो गया है और इससे करीब सत्ताईस दशमलव तीन पांच लाख लोग प्रभावित होंगे। ड्रग माफिया के खिलाफ एक्शन में योगी सरकार पूरे नेटवर्क का करेगी खात्मा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने निर्देश दिए कि ड्रग माफिया से जुड़े मुकदमे फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाए जाएंगे। इसके लिए विशेष अदालतों का गठन होगा। ड्रग माफिया के खिलाफ पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती 25 सितंबर से लेकर गांधी जयंती 2 अक्टूबर तक सघन अभियान चलाया जाएगा। एनडीपीएस अधिनियम के तहत सर्वाधिक लंबित मुकदमों वाले जिलों में विशेष न्यायालय का गठन किया जाना चाहिए। इस संबंध में शासन स्तर से आवश्यक कार्रवाई की जाए। सीसीटीवी से हो रही निगरानी, गोरखपुर में खूब भरे फर्राटा, भरना होगा जुर्माना। गोरखपुर शहर के भीतर मनमानी रफ्तार से गाड़ी चलाने की कीमत चुकानी पड़ेगी। ऐसे वाहन चालकों को चिन्हित करके पुलिस ने चार माह में तीन हजार पाँच सौ छियानवे वाहनों का चालान करके पौने सात लाख का जुर्माना लगाया। मोहद्दीपुर से पैडलेगंज और नौका विहार रोड पर वाहनों की अधिक रफ्तार पर लगाम कसने की रोजाना कार्रवाई हो रही है। पुलिस का कहना है कि शहर में बाइक के लिए 60 किलोमीटर प्रति घंटे और कार की रफ्तार 70 किलोमीटर प्रति घंटे तय की गई है। फिर भी कुछ लोग हैं कि अपनी आदत से बाज नहीं आ रहे। गोरखपुर के गीडा में जल्द स्थापित होगा कैंपा कोला का बॉटलिंग प्लांट। uttar pradesh के गोरखपुर के गीडा में जल्द ही कैंपा कोला का बॉटलिंग प्लांट स्थापित होने जा रहा है। ये सन 1970 और 1980 के दशक का सबसे चर्चित ब्रांड कैंपा कोला है। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड नए सिरे से इसे लॉन्च कर रहा है। जल्द ही सॉफ्ट ड्रिंक के एक भारतीय ब्रांड का बॉटलिंग प्लांट स्थापित करने की योजना को अंतिम रूप दिया जाने वाला है। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड कैंपा कोला को बनाने वाली कंपनी प्योर ड्रिंक से ये ब्रांड खरीद लिया है। रिलायंस कंपनी इसे नए सिरे से लॉन्च करने की तैयारी में है। पेप्सिको का बॉटलिंग प्लांट जैसे वरुण बेवरेजेस की ओर से लगाया जा रहा है।
हज यात्रा पर जाने वाले जान लें, इस बार बैंकों से लेने होंगे रियाल, हज हाउस पर नहीं होंगे काउंटर। हज यात्रा 2023 में जाने वाले हज यात्रियों को सऊदी अरब की करेंसी रियाल इस साल हज हाउस पर नहीं मिलेगी। हज यात्रियों को इसके लिए अपने नजदीकी एसबीआई बैंक से रियाल लेना होगा। इक्कीस मई से शुरू होने वाली हज यात्रा में इस साल से रियाल को लेकर यह बदलाव किया गया है। नॉमिनी को बड़ी राहत, बीमा में नाम है तो नहीं पड़ेगी उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की जरूरत। किसी अपने के जाने के दुख के बीच यदि बीमा से मिलने वाली धनराशि में भी बाधा पड़ जाए तो कई बार नॉमिनी की बड़ी आर्थिक मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं। नॉमिनी को ऐसी मुश्किलों और व्यर्थ की भागदौड़ से अब राहत मिल सकती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक फैसले में कहा कि यदि कोई किसी बीमा में नॉमिनी है तो वो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र देने के लिए बाध्य नहीं है। बिना इस प्रमाण पत्र के बीच उसे बीमा की राशि मिल जाएगी। ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ अड़सठ पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू। आयोग ने तेईस मई से बारह जून तक मांगे आवेदन। पंचायती राज विभाग में ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू हो गई है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से इसकी विस्तृत सूचना जारी करते हुए अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे गए। ये भर्ती प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 के आधार पर होगी। आयोग की ओर से जारी कार्यक्रम के अनुसार इसके लिए ऑनलाइन आवेदन व शुल्क जमा करने की प्रक्रिया तेईस मई से शुरू होगी। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा व आवेदन पत्र जमा करने की आखिरी तारीख बारह जून निर्धारित की गई। आधे डॉक्टर छुट्टी पर केजीएमयू में इलाज राम भरोसे, ग्रीष्मकालीन अवकाश शुरू होते ही मरीजों की बढ़ी आफत। किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय में मंगलवार से आधे डॉक्टर एक माह के लिए ग्रीष्मकालीन अवकाश पर चले गए। ये डॉक्टर जब लौटेंगे तब बचे हुए डॉक्टर अवकाश पर जाएंगे, यानी दो महीने मरीजों की जान पर आफत रहेगी। दावा भले ही किया जा रहा हो कि ओपीडी और इमरजेंसी सेवाएं इस दरमियान नहीं प्रभावित होंगी, पर हकीकत तो ये है कि हर साल ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान बड़े पैमानों पर मरीजों के ऑपरेशन टलते हैं, जबकि पहले से कई विभागों में सर्जरी के लिए महीनों की लंबी वेटिंग चल रही है। बैठक के पहले मायावती का बयान, धर्म का राजनीति के लिए इस्तेमाल लोकतंत्र के लिए घातक। बसपा सुप्रीमो मायावती ने यूपी निकाय चुनाव में करारी हार पर पार्टी पदाधिकारियों के साथ मंथन करने के लिए आज गुरुवार लखनऊ में बैठक बुलाई। बुधवार को उन्होंने ट्वीट कर कहा कि धर्म का राजनीतिक स्वार्थ के लिए इस्तेमाल देश के लोकतंत्र के लिए घातक है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि यूपी में सत्ताधारी पार्टी द्वारा जनविरोधी नीतियों, गलत कार्यकलापों आदि कमियों का चुनाव पर प्रभाव कम करने के लिए सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग, इनका द्वेषपूर्ण दमनकारी व्यवहार और धर्म का राजनीतिक स्वार्थ के लिए इस्तेमाल अति गंभीर व अति चिंताजनक है। यूपी में फिर बनेगा महागठबंधन, इस बार कांग्रेस भी होगी शामिल, akhilesh yadav ने बदला रुख। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में बीजेपी को बड़ी हार का सामना करना पड़ा। पार्टी के सभी दिग्गजों ने पूरे जोर शोर से चुनाव का प्रचार किया, लेकिन पार्टी को जीत नहीं दिला पाए। हालांकि कांग्रेस की इस जीत के बाद कई बीजेपी की विरोधी पार्टी इसके सुर बदले नजर आ रही हैं। तमाम पार्टीज अब लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का साथ देने का संकेत देने लगी है।
किसानों के लिए अच्छी खबर, खाद के दाम नहीं बढ़ाएगी सरकार, एक लाख करोड़ की सब्सिडी मंजूर। केंद्र की मोदी सरकार ने किसानों के लिए बुधवार को एक अच्छी खबर दी। इस बार खाद के दाम नहीं बढ़ाए जाएंगे। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने बुधवार को कहा कि सरकार उर्वरकों की कीमत नहीं बढ़ाएगी और यूरिया के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए और डाई अमोनियम फॉस्फेट के लिए अड़तीस हजार करोड़ खर्च करेगी। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को अपनी बैठक में खरीफ सीजन के लिए एक दशमलव शून्य आठ लाख करोड़ रुपए की उर्वरक सब्सिडी को मंजूरी दी। यूपी के गांव में इस साल बनेंगे छह हजार चार सौ अट्ठावन खेल मैदान, डिप्टी सीएम केशव का प्लान। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्रों में खेल प्रतिभाओं को निखारने के लिए सरकार द्वारा सार्थक प्रयास किए जा रहे हैं। खेलकूद से संबंधित आधारभूत ढांचे को मजबूत किया जा रहा है। इसी क्रम में मनरेगा के तहत चालू वित्तीय वर्ष में छह हजार चार सौ अट्ठावन खेल मैदान बनाए जाएंगे। मनरेगा के तहत चालू वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में छह हजार चार सौ अट्ठावन खेल मैदान बनाने का लक्ष्य तय किया गया है। तीस मई से फुल इलेक्शन मोड में बीजेपी, जून में हर लोकसभा क्षेत्र में जनसभा। यूपी में 30 मई से भाजपा लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों का जोरदार आगाज करने जा रही है। इस दिन से प्रतिदिन कम से कम दो लोकसभा क्षेत्रों में बड़ी जनसभाएं होंगी। एक महीने में सभी 80 लोकसभा क्षेत्रों में जनसभाएं की जाएंगी। इसमें से तीन या चार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। इन रैलियों को केंद्रीय मंत्री, भाजपा के राष्ट्रीय पदाधिकारी, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष तरीके नेता संबोधित करेंगे। पैंतालीस करोड़ छात्रवृत्ति घोटाले में चार संस्थानों के चेयरमैन मैनेजर दोषी। Uttar Pradesh और केंद्र सरकार की योजना के तहत कमजोर श्रेणी के छात्रों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति के घोटाले में चार संस्थानों के मैनेजर और प्रिंसिपल एसआईटी की जांच में दोषी पाए गए। एक दर्जन से अधिक छात्रों के बयान में इनके खिलाफ कई और साक्ष्यों का खुलासा हुआ। इसी आधार पर दावा किया जा रहा है कि जल्द इस मामले में एसआईटी आरोपित मैनेजर और उनकी सांठगांठ में शामिल प्रिंसिपल व कर्मचारियों की गिरफ्तारी करेगी। मोदी कैबिनेट की हुई बैठक, आईटी हार्डवेयर सेक्टर के लिए पीएलआई स्कीम को मिली मंजूरी। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बुधवार को बैठक हुई। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण के क्षेत्र में इस साल 100 बिलियन डॉलर का उत्पादन इस वर्ष हुआ है। आईटी हार्डवेयर क्षेत्र के लिए सत्रह हजार करोड़ रुपए के उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी। उन्होंने कहा कि इस कार्यक्रम की अवधि छह साल की है। चपरासी चौकीदार के लिए पचपन लाख दावेदार, दसवीं पास योग्यता, बीटेक, एमटेक, एमबीए वाले कतार में। केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों, विभागों और कार्यालयों में चपरासी, चौकीदार, जमादार, माली, गेटकीपर बनने के लिए देश भर के पचपन लाख से अधिक बेरोजगार कतार में खड़े हैं। कर्मचारी चयन आयोग की बड़ी भर्ती परीक्षाओं में से एक मल्टीटास्किंग स्टाफ और हवलदार 2022 के लिए लगभग पचपन लाख इक्कीस हजार नौ सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन दिया। एमटीएस भर्ती में युवाओं की संख्या साल दर साल बढ़ती जा रही है। 2021 में देश भर से उनतालीस लाख अभ्यर्थियों ने एमटीएस भर्ती के लिए आवेदन किया था।
अतीक अहमद के गुर्गों के खिलाफ जमीन हड़पने का मामला दर्ज। माफिया अतीक अहमद के नाम पर जमीन हड़पने और रंगदारी मांगने का एक और मामला सामने आया। अतीक अहमद गैंग से जुड़े हुए दो सगे भाइयों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। केस प्रयागराज के कैंट थाने में दर्ज हुआ। बेली इलाके के रहने वाले सगे भाई शिबू और असल के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। रेलवे के तिहत्तर स्टेशन पर वोकल फॉर लोकल विजन को बढ़ावा देने की कवायद। केंद्र सरकार के वोकल फॉर लोकल विजन को पूर्वोत्तर रेलवे ने बढ़ावा देने की कवायद शुरू कर दी। Uttar Pradesh सरकार की एक जिला एक उत्पाद की तर्ज पर पूर्वोत्तर रेलवे ने तिहत्तर रेलवे स्टेशन पर नए काउंटर खोले। स्टेशन पर स्थानीय स्वदेशी उत्पादों के लिए एक नया बाजार प्रदान किया गया। रेलवे स्टेशन पर स्वदेशी उत्पादों को लोकप्रिय बनाने के साथ यात्रियों को भारत की समृद्ध विरासत का अनुभव करने का भी अवसर मिलेगा। वाराणसी जंक्शन, वाराणसी सिटी, बनारस समेत तमाम स्टेशन को शामिल करते हुए एनईआर ने वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना का आगाज किया। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।